बोनी कपूर ने उन खबरों पर पहली बार अपना रियक्शन दिया है जिन में कहा गया था कि श्री देवी ने जहनवी कपूर को शादी से पहले जनम दिया था बोनी कपूर ने कहा कि ये बात जूटी है जानवी का जनम उनकी और श्री देवी की शादी के बाद ही हुआ था एक इंटर्वियो में बोनी कपूर ने अपनी परसनल लाइफ पर बात की और उनने कहा श्री देवी से मेरी दूसरी शादी शेडी में हुई थी हमारी शादी 2 जून 1906 को हुई इस सिक्रेट शादी के साथ महने बाद श्री देवी की प्रेगनेंसी साव दिखने लगी थी तो हमारे पास कोई चारा नहीं था दुनिया को दिखाने के लिए हमने जनवरी 1903 में फिर से शादी की इसी वज़े से लोगों को लगता है कि श्री देवी शादी से पहले प्रेगनेंट थी और जानवी का जन्म हमारी शादी से पहले हो गया था जबकि ऐसा नहीं था बोनी कपुन ने ये भी बताया कि उनका परिवार बहत धार्मिक है जानवी हर तीन महिने में तीरुपती जाती है श्री देवी अपने हर जनम दिन पर पैदल तीरुपती के दर्शन करने जाती थी जब मैं मुसीबत में होता था तो वो नंगे पाव सिद्धी बिनाय के दर्शन करने जाती थी बोनी कपुन ने श्रीदेवी से शादी करने के लिए पहली पत्नी मोना को तलाग दे दिया था पहली शादी से इनके दो बच्चे हैं अरजुन और अंशुला श्रीदेवी से शादी के बाद बोनी को दो बेटियाओं के पिता बने जहनवी और खुशी इसी के साथ बने रहे हैं एशानी जिन्दा के साथ खंदी बाद